नमस्कार दोस्तों, SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो की अगर हम लोग बात करें तो मोटा मोटी हम लोग तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। ये तीनों स्टॉक की अगर मैं बात करूँ, इवन दो अगर आपके पोर्टफोलियो में भी नहीं रहेंगे फिर भी इनके बारे में जानना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि ये तीनों जो भी खबरें हम लोग को देखने को मिल रही है ये हमारे निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स के पार्ट है, राइट। एंड इनमें जो भी खबरें आती है, चाहे वो पॉजिटिव हो या फिर नेगेटिव हो, उसका डायरेक्ट इंपैक्ट हम लोग को निफ्टी फिफ्टी पे ऊपर होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। इन पे होने वाला जो इम्पैक्ट होता है वो सिर्फ इन्हीं तक सीमित नहीं होता है दोस्तों। जैसे कि आपको पता है ये जिस सेक्टर को बिलोंग करते हैं ये उस सेक्टर के लीडर्स है। सो डेफिनेटली इनके लिए पॉजिटिव न्यूज़ वो एंटायर सेक्टर में वो पॉजिटिविटी फैला सकते हैं, एंड इन सेक्टर के लिए नेगेटिव न्यूज़ उन सेक्टर में पूरी तरीके से नेगेटिविटी भी फैला सकते हैं। सो तीन स्टॉक्स के बारे में या फिर तीन कंपनीज के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करेंगे दोस्तों यहाँ पे। जैसे कि आपको पता ही है कि क्वार्टर फोर का रिजल्ट अभी मैक्सिमम चीज़ें इसी से रिलेटेड रहने वाली है कि क्वार्टर के रिजल्ट्स यहाँ पे आने वाले हैं। एंड जब भी रिजल्ट आता है दोस्तों तो आपने देखा होगा कि कंपनी के एक्सट्रैक्ट नंबर सामने आ जाते हैं। अभी एक्सट्रैक्ट नंबर को मैं थोड़ा सा आसान भाषा में क्या बोल देता हूँ कि कंपनी अपने ट्रेलर को लॉन्च करती है। मतलब कोई भी पिक्चर होता है, आप लोगों ने देखा है कि नहीं कि डेढ़ दो मिनट का ट्रेलर रहता है, उससे आप अंदाज़ा लगाते हो कि पिक्चर कैसी होगी करके, राइट। ओरिजिनल पिक्चर तो बाद में ही पता चलेगी अच्छी है या बुरी है, बट एक ट्रेलर लॉन्च होता है। तो ऐसे ही कंपनीज भी अपने कुछ नंबर्स होते हैं, उनके हाईलाइट्स लॉन्च करते हैं। एंड ऐसा ही हाईलाइट्स अभी हम लोग को दो बड़े दिग्गज कंपनी के बारे में देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो उसमें से पहली कंपनी दोस्तों bajaj finance. यस दोस्तों, bajaj finance की अगर मैं बात करूँ तो एनबीएफसी सेक्टर की अगर मैं बात करूँ तो ये नंबर वन कंपनी है, राइट। एक ज़माने में एचडीएफसी हुआ करती थी, बट एचडीएफसी को हरा के bajaj finance अभी ये नंबर वन कंपनी बन चुकी है। एंड एचडीएफसी तो अभी हट जाएगा, सिर्फ एचडीएफसी अ, मतलब बैंक में ही वो कंपनी मर्ज यहाँ पे होने वाली है। सो bajaj finance NBFC sector का लीडर बन चुका है, फेस बन चुका है। सो bajaj finance से रिलेटेड जो भी खबरें आ जाती है तो एंटायर एनबीएफसी सेक्टर के ऊपर हम लोग को उसका परिणाम देखने को मिल जाता है। सो bajaj finance की बात करें तो इन्होंने अपना ट्रेलर यहाँ पे लॉन्च किया है, जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों चार अप्रैल आज ही की तारीख हम लोग को देखने को मिल रही है। अभी इसमें उन्होंने कुल मिला के पाँच छः पॉइंट्स यहाँ पे बताए हैं कि उनका बिजनेस कैसा चल रहा है करके। अगेन कह रहा हूँ, क्या ये फाइनल रिजल्ट है? बिल्कुल भी नहीं, रिजल्ट तो हम लोग को बाद में देखने को मिलेंगे। ये जैसे मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये ट्रेलर है। तो चलिए देख लेते हैं पॉइंट नंबर वन क्या बोलता है कंपनी का बिजनेस। तो सबसे पहले कस्टमर फ्रेंचाइजी की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है इकतीस मार्च ये जो खत्म हुआ है, जनवरी फरवरी मार्च ये रहता है क्वार्टर फोर का परफॉर्मेंस। सो तब तक का परफॉर्मेंस कंपनी का कैसा रहा, तो point number one customer franchise की अगर मैं बात करूँ तो कितना जा चुका है दोस्तों, ये नंबर 69.1 तक जा चुका है। इसके पहले कितना था? 57.6। मतलब अगर हम लोग बात करें तो नंबर में तो अभी भी दम नज़र यहाँ पे आ रहा है, जो कि आप देख सकते हो कितना इंक्रीमेंट है। अगर हम लोग कंपेयर भी करेंगे 3.1 के आसपास हम लोग को कस्टमर फ्रेंचाइजी में इंक्रीमेंट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हो और भी डेटा लिखा हुआ है, the company record what highest ever increase in its customer franchise of 11.5 अगर हम लोग टोटल फाइनेंशियल ईयर 23 की बात करें तो, राइट, अगर मतलब अगर आप इसको कंपेयर करने जाओगे उसके हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो इतनी बड़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है। एंड सिर्फ क्वार्टर फोर के हिसाब से बात करें तो 3.11 हम लोग को इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। एंड अगर देखा गया ये जो शब्द रहता है ना, कौन सा, कि हाईएस्ट एवर, राइट, तो ये शब्द bajaj finance के लिए नया नहीं है। हमेशा हम लोग को इस प्रकार का परफॉर्मेंस bajaj finance में देखने को मिला। आप चाहो तो क्वार्टर थ्री का भी इस प्रकार का परफॉर्मेंस का ट्रेलर आप चाहो तो देख सकते हो, आपको ये परफॉर्मेंस अच्छे तरीके से देखने को मिल जाएगा। मतलब जो हम लोग बोलते हैं ना कि जियो फाइनेंशियल सर्विसेज अगर आएगा क्या bajaj finance को टक्कर दे पाएगा, अभी बोलना जल्दबाजी है, राइट। मतलब ये तो ऐसा हो गया कि कोई प्लेयर आ गया, उसने सिर्फ आईपीएल में एक दो सेंचुरी लगा दी, हम डायरेक्टली उसको बड़े प्लेयर के साथ कंपेयर कर रहे हैं, ये तो रिकॉर्ड तोड़ेगा करके। तो ऐसा नहीं होता है, छोटे प्लेयर के साथ हम लोग पहले उसको कंपेयर करते हैं। तो पॉइंट नंबर वन तो बहुत ही धमाकेदार देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अगर इसमें कुछ गिरावट हो जाती तो हम कह सकते हैं कि bajaj finance में दिक्कतें हो सकती थी। चलो नेक्स्ट पॉइंट को देख लेते हैं। पॉइंट नंबर टू क्या है, न्यू लोन बुक्स की अगर हम लोग बात करें, जो भी डेटा है दोस्तों क्वार्टर फोर के हिसाब से, तो कितना ग्रोथ है, 20% की ग्रोथ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब पहले 6.3 था, वो अभी 7.6 हो चुका है। इतनी शानदार ग्रोथ देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बाकी ओवरऑल परफॉर्मेंस, राइट, पूरा फाइनेंशियल ईयर 23 के हिसाब से बात करें, the company book highest ever new loan books की अगर हम लोग बात करें तो वो सारा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। कितना है, 29.6, राइट। तो ये जब भी, अ, कंपनी के Q4 के नंबर्स आ जाते हैं ना दोस्तों, तो इसमें हम लोग को ये हमेशा दो डेटा देखने को मिल जाते हैं। दो डेटा मतलब कैसे, तो एक क्वार्टर फोर का डेटा रहेगा जनवरी फरवरी मार्च, जिसको हम लोग क्वार्टर फोर बोलते हैं। एंड आप सभी लोगों को पता है फाइनेंशियल ईयर कब से स्टार्ट होता है, अप्रैल से लेके मार्च तक, राइट। तो ये मार्च जैसे खत्म हो जाता है तो ये वाला डेटा भी मिल जाता है कि पूरे साल भर का परफॉर्मेंस कैसे रहा, जिसको हम लोग पिछला फाइनेंशियल ईयर 23 बोलते हैं। अभी हम लोग जिस फाइनेंशियल ईयर में चल रहे हैं वो कौन सा है, 24 चल रहा है। सो इसलिए हम लोगों को यहाँ पे दो दो डेटा देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो कोई भी डेटा हो, दोनों डेटा धाकड़ ही नज़र यहाँ पे आ रहा है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे कंपनी का AUM, asset under management, अगर इसको मैं आसान भाषा में बोल दूं तो कंपनी टोटल कितना पैसा कंपनी के पास है जिसको वो मैनेज कर रही है, तो आप देख सकते हो उसमें 29% की ग्रोथ नज़र आ रही है। कितना पैसा कंपनी मैनेज कर रही है, लगभग लगभग two lakh forty seven thousand three hundred and fifty crore, इतना बड़ा पैसा मैनेज यहाँ पे कर रही है। उसके पहले की बात करिए अमाउंट कितना था, वन लाख नाइन्टी टू के आसपास। सो बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हर एक सेक्टर में, हर एक सेगमेंट में कंपनी की ग्रोथ हम लोग को साफ झलकती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे आना चाहूँगा कि कंपनी का जो लिक्विडिटी रहता है सरप्लस, वो भी देख लेते हैं। ऑब्वियसली कंसोलिडेटेड लिक्विडिटी, तो उसमें क्या परफॉर्मेंस है। सो अगर हम लोग इसमें, अ, परफॉर्मेंस देखें तो पोजीशन स्ट्रॉन्ग ही नज़र आ जाएगी। तो आप देख सकते हो वो उन्होंने स्ट्रॉन्ग यहाँ पे बोला। अभी bajaj finance अगर बोल दे उनके पास लिक्विडिटी नहीं तो बाकी कंपनियाँ कहाँ पे जाएगी, ठीक है। तो ये कोई, अ, बड़ी बात नहीं है।
सो नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो की अगर हम लोग बात करें, कार की अगर हम लोग बात करें तो कितना है, 25% के आसपास हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो चलिए अच्छी बात है, यहाँ पे चीज़ों को मेंटेन रखा हुआ है। एंड फाइनल डिपॉजिट बुक्स की अगर हम लोग बात करें तो कितना है, forty four six fifty crore के आसपास, as compare to the earlier कितना था, सो हम लोग कह सकते हैं अर्लियर था thirty thousand eight hundred, right. So ये मार्च 22 की बात कर रहे हैं एंड अभी की अगर बात करें तो 44, बाप रे बाप, 45% की ग्रोथ नज़र यहाँ पे आ रही है। सो टोटल अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो कंपनी ने बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाया है, जो कि हम लोग देख सकते हैं। मतलब 6 के 6 पॉइंट्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे ना दोस्तों तो बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ये क्या है, ये तो हम लोगों को सिर्फ एक ट्रेलर नज़र आ रहा है, राइट। अभी फाइनेंस की बात करें तो आपको पता है कि एनपीए भी हम लोगों को देखने को मिलने चाहिए, वो तो कंपनी के जब रिजल्ट आएंगे तब पता चलेंगे। कंपनी का प्रोविजन क्या है वो भी हम लोग को बाद में ही पता चलेगा, राइट। तो एक कंपनी ने सिर्फ ओवरऑल वो एक ओवरव्यू देखे रखा हुआ है कि कैसा परफॉर्मेंस है करके। सो वो परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो bajaj finance ने अच्छा ही परफॉर्मेंस दिखाया है। हर एक पैरामीटर 6 के 6 पॉइंट्स अच्छे हैं, ये तो हम लोगों ने पढ़ लिया। अभी बाजार को कैसे लगते ये तो हम लोग को कल पता चलेगा, राइट। देखिए हर किसी का अपना अपना अनुमान अलग होता है, कुछ लोगों को अच्छे लग सकते हैं, कुछ लोगों को बहुत अच्छे, कुछ लोगों को ख़राब, तो कुछ लोगों को बहुत ख़राब। तो उस हिसाब से कल हम लोग को bajaj finance में ट्रेडिंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो ज़रूर bajaj finance कल के दिन आप लोगों के रडार के ऊपर रहना चाहिए। ये हो गया पॉइंट नंबर 1। देन दोस्तों similar way HDFC bank, इसका भी ट्रेलर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है, जो कि आप इजीली पढ़ सकते हैं। इवन दो अगर आपके पास HDFC bank नहीं है फिर भी हमें पढ़ना पड़ता है, क्यों? क्योंकि जैसे मैंने कहा कि HDFC bank actual में देखा गया तो रिलायंस इंडस्ट्री से भी ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि ये पूरा क्या कर सकता है, यस, bank nifty को हिलाने की क्षमता रखता है एंड bank nifty हिलेगा तो पूरा निफ्टी भी उसी डायरेक्शन में चलेगा, राइट। तो रिलायंस का वेटेज है नो डाउट दस साढ़े दस टक्का, but HDFC bank का वेटेज भी ज़्यादा है एंड बाकी सेक्टर को भी वो अच्छे तरीके से हम लोग को कंट्रोल करते हुए देखने को मिल जाता है। सो थोड़ा इसको फास्ट कवर करेंगे क्योंकि इससे रिलेटेड ऑलरेडी छोटा सा अपडेट मैं दे चुका था। तो आप देख सकते हैं कंपनी के जो एडवांसेस है उसमें भी हम लोग को लगभग 17% की ग्रोथ नज़र यहाँ पे आ रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग थोड़ा सा और आगे यहाँ पे बढ़ जाते हैं तो आप देख सकते हैं कंपनी का जो रिटेल लोन रहता है, आपको पता ही है कि HDFC bank की पहचान क्या है कि वो रिटेलर्स को लोन देते हैं। रिटेल मतलब कौन, आम आदमी को लोन ज़्यादा देते हैं, राइट। इसी के चलते तो उनका बेस मजबूत है, तो वहाँ पे भी 21% की ग्रोथ हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन अगर हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं कि कंपनी के डिपॉजिट्स कैसे चल रहे हैं, तो डिपॉजिट्स के भी अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं कितने रुपीज़ इन बिलियंस में डिपॉजिट्स है, तो ग्रोथ कितनी है, नियर बाय 21% की ग्रोथ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, राइट। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस कंपनी का बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। एंड रिटेल डिपॉजिट्स की भी बात करें तो वो भी हम लोग को लगभग 23.5% के आसपास का ग्रोथ मेंटेन करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देन कासा की अगर हम लोग बात करें, करंट अकाउंट की बात करें, सेविंग अकाउंट की बात करें, तो वहाँ पे भी हम लोग को लगभग 11-12% के आसपास का परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बेसिकली अगर देखा गया दोस्तों तो ये जो बड़े कंपनीज होता है उनका परफॉर्मेंस हम लोग को अच्छा ही देखने को यहाँ पे मिल जाता है।
एंड इसके चलते HDFC bank भी आप अपने रडार के ऊपर जरूर सेट करके यहाँ पे रख सकते हो। इनका भी सेम स्टोरी है, एनपीए, प्रोविजन, एग्जैक्ट प्रॉफिटेबिलिटी ये कितना रहेगा ये तो हम लोग को कंपनी के जो ओरिजिनल नंबर आएंगे, पिक्चर पूरी जब देखने को मिलेगी तभी पता चलेगा कि इन्होंने कितना ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाया है करके। सो ये दो स्टॉक्स आप क्या कर सकते हो, अपने रडार के ऊपर स्टडी पर्पस के लिए रख सकते हो। Then no doubt Adani से रिलेटेड कोई ना कोई अपडेट आता रहता है एंड हमेशा मुझे बोलना पड़ता है कि इवन दो आपके पास Adani के शेयर्स नहीं है, स्टिल इनका इंपैक्ट हमारे पूरे इंटायर बाजार के ऊपर पड़ता है, बिकॉज इनका भी जो कंट्रोल है अभी फिलहाल bank nifty की ओर अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। सो Adani से रिलेटेड पहला अपडेट क्या सामने आया है तो आप चेक कर सकते कि Adani के ऊपर आपको पता ही है हिंडनबर्ग का इतना बड़ा हम लोग को तूफान देखने को मिला था। उसके बाद को, कोल के लिए, कोल माइन के लिए उन्होंने बिडिंग से रिलेटेड जो सारी चीज़ें देखने को मिली थी, ऑक्शन जो चीज़ें देखने को मिल रही थी, वो Adani ग्रुप को यहाँ पे वापस वो जीतते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो ये एक पॉइंट देखने को मिल रहा है जो कि Adani ग्रुप के लिए हम लोग जरूर कह सकते हैं एक पॉजिटिव पॉइंट फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो, अ, रिपोर्ट के जरिए खबर सामने आ रही है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद आपको पता है कि Adani ग्रुप को बार-बार पैसों की ज़रूरत लगती है। तो ये बताया जा रहा है कि फर्स्ट डॉलर लोन ये उठाने जा रहे हैं। अभी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बोली है, फर्स्ट डॉलर लोन मतलब क्या? डॉलर मतलब ये विदेश से पैसा उठाने की बात कर रहे हैं। सो इसके लिए बताया जा रहा है कि छः अलग-अलग पार्टीज़ हैं जिनके ओर से ये पैसा यहाँ पे उठा सकते हैं, बहुत ही बड़ा पैसा उठाने की कोशिश करेंगे। बट हम कह सकते हैं दोस्तों अगर इन्होंने विदेश से पैसा उठाया ना तो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है। बट ये लोन के फॉर्म में उठाने की बात यहाँ पे कर रहे हैं। जो अभी जी क्यू जी पार्टनर्स की जो बात हुई थी वो तो उन्होंने अपना स्टेक निकाला था, असेट्स बेचे थे। सो वैसा नहीं, लोन उठाने की वो बात कर रहे हैं, तो क्या इनको ये लोन मिलेगा, ये देखना एक इंटरेस्टिंग फैक्टर रहेगा। एंड इंटरनेशनल मार्केट के और ये बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। इसके चलते डेफिनेटली जो इनके शेयर होल्डर है Adani ग्रुप का, अगर ये सक्सेसफुली लोन को उठा पाए तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस इनका बूस्ट यहाँ पे ज़रूर हो सकता है, राइट। तो ये एक चीज़ देखने को मिल रही है। तो इसके चलते Adani ग्रुप के जितने भी शेयर्स हैं एंड इनकी जो फ्लैगशिप कंपनी Adani एंटरप्राइज, इनको भी आप स्टडी पर्पस के लिए अपने रडार के ऊपर सेट करके रख सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप Share Market को आसान भाषा से सीख सको। एंड उसी के साथ साथ अगर आपने SMKC इस चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ओरिजिनल चैनल को ही फॉलो करना। 1.52 मिलियन वाला चैनल है, बहुत सारे फेक चैनल आपको मिल जाएंगे। एंड एक और चैनल है दोस्तों FREE Stock Market Classes, इसको भी फॉलो करना। यहाँ पे आपको Stock Market free of cost सिखाया जाता है। एंड सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोनों चैनल में बेल आइकन को हिट करके ऑल भी जरूर सेलेक्ट करके रख लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। इस चैनल का लिंक भी आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस थे उन सबके लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।